Hello students, how are you all. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Physical Education 2022 से लेके 2023 तक class 12th के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो इस वीडियो में हम लोग 11 क्वेश्चंस करेंगे एंड एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं होमवर्क में दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है dash is the most basic function of management, यानी कि जो मोस्ट बेसिक फंक्शन होता है मैनेजमेंट का, उनमें से ये चार ऑप्शंस हमें दे रखे हैं। कोई सही ऑप्शन आपको बताना है कि कौन सा मोस्ट बेसिक फंक्शन होता है मैनेजमेंट का, इन चार ऑप्शंस में से सही बताना है। तो स्टूडेंट्स, पहला हमें दे रखा है ऑर्गेनाइजिंग, दूसरा है प्लानिंग, तीसरा है staffing and fourth one is directing. तो आप लोगों को बताना है, जल्दी से बताइए। आप लोगों को मैं पाँच सेकंड का टाइम देता हूं, जल्दी से बताइए आप लोग कि इसका जो सही आंसर है वो क्या है। अगर आप लोगों को इसका आंसर पता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आंसर करना। ठीक है, तो जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको कि ये बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो B is the correct answer. ठीक है, आपको ये ध्यान से समझना है, पढ़ना है, उसके बाद अपना आंसर लगाना है। अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, अब हम लोग देख लेते हैं question number two. According to whom a plan is a trap laid to capture the future, यानी कि किसके अकॉर्डिंग, यानी कि एक जो डेफिनेशन जो दे रखी है कि एक जो प्लान होता है उसका मतलब होता है एक तरीके का जाल, ठीक है, जो बिछाया गया होता है फ्यूचर को कैप्चर करने के लिए। ये एक तरीके की डेफिनेशन दी गई है किसके द्वारा। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, आप लोगों को सही ऑप्शन बताना है। पहला ऑप्शन है अल्फर्ड, दूसरा है बीट एंड तीसरा जो ऑप्शन है वो है थियो हाइमैन। तो देखिए हमारे पास तीन ऑप्शंस ये दे रखे हैं और फोर्थ ऑप्शन दे रखा है हमें एलन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे सही उत्तर जो है वो है एलन। ठीक है, यहाँ पे जो है मतलब सही उत्तर जो है वो है एलन, तो आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन आ रहा है वो है क्वेश्चन नंबर थ्री, हम लोग यहां पर देख लेते हैं। According to whom planning means the determination of what is to be done, यानी कि प्लानिंग का मतलब होता है कि क्या करना है, how and where यानी कि कैसे और कहां करना है, और who is to do it और इसे कौन करेगा, and how results are to be evaluated यानी कि और रिजल्ट कैसे मिलेंगे। तो ये जो पूरी डेफिनेशन जो दी गई है वो किसके द्वारा दी गई है। वी हैव फोर ऑप्शंस, हमारे पास बेटे चार ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे, तो हमें उसमें से बताना है। पहला ऑप्शन है जेम्स लुंडी, तीसरा सॉरी दूसरा जो ऑप्शन है वो है हाइमन, तीसरा ऑप्शन है अल्फर्ड एंड डी ऑप्शन हमें दे रखा है नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो चलिए आप लोग जल्दी से बताइए कि इसका सही आंसर क्या है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए ऑप्शन। जेम्स लुंडी ने ये कहा था कि planning means the determination of what is to be done, how and where it is to be done, who is to do it, ठीक है, and how results are to be evaluated. तो यहां पर हमें ऑप्शन ए लगाना है। आप लोग सही से क्वेश्चन को पढ़िए, समझिए और इसका सही आंसर आप लोग लर्न कीजिए, याद कीजिए।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ, तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या कह रहे हैं। प्लानिंग का मतलब होता है कि डिसाइडिंग इन एडवांस, यानी कि एडवांस में डिसाइड करना। Planning is deciding in advance कि हमें करना क्या है, what is to be done. Who gave this definition, ये डेफिनेशन किसने दी थी, हमें सही आंसर अपना बताना है। उससे पहले आप लोग जल्दी से क्वेश्चन को एक बार अच्छे से पढ़िए और समझिए और थोड़ा ध्यान करने की कोशिश कीजिए ये किसके द्वारा कहा गया है। ठीक है, अगर आप लोगों ने अभी तक ये, ये इस तरीके के मल्टीपल चॉइस की जो प्रैक्टिस है वो नहीं की है तो आप लोग हमारे आने वाली वीडियोस के जरिए और जो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पर, ठीक है, उनसे तैयारी कर सकते हैं। तो ये जो सही ऑप्शन है वो मैं बता देता हूं आपको, ये है थियो हाइमन। ठीक है, यानी कि ये जो पहला ऑप्शन है वही सही आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग यहां पर देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, ऑर्गेनाइजिंग कमिटी और जो publicity committee are examples of what, यानी कि जो ऑर्गेनाइजिंग कमिटी होती है और जो पब्लिसिटी कमिटी होती है वो किस तरीके की कमिटीज होती है, हमें बताना है। चार ऑप्शंस में से हमें एक सही ऑप्शन लगाना है। चार ऑप्शंस दिए हैं, post tournament committee, pre tournament committee, during tournament committee and none of these. देखिए इनमें जो मेन तीन ऑप्शंस दे रखे हैं, क्योंकि फोर्थ तो नन ऑफ these है, और ये जो तीन ऑप्शंस हैं इनमें से सही हमें बताना है कि ऑर्गेनाइजिंग कमिटी और पब्लिसिटी कमिटी किस तरीके की कमिटी है। क्या ये पोस्ट टूर्नामेंट कमिटी है, क्या ये प्री टूर्नामेंट कमिटी है, या फिर ड्यूरिंग टूर्नामेंट कमिटी है। तो यहाँ पर देखिए सही से समझिए कि जो ऑर्गेनाइजिंग कमिटी है वो कौन सी कमिटी होती है और पब्लिसिटी कमिटी क्या होती है। देखिए पब्लिसिटी कमिटी हम लोग जानते हैं कि जो पब्लिसिटी करने के लिए, ठीक है, एडवर्टीजमेंट वगैरह जो करती है, और ऑर्गेनाइजिंग कमिटी यानी कि स्टार्टिंग से ही ऑर्गेनाइज करती है। तो ये आप बताइए कि कौन सी, अ, कमिटी है ये, ठीक है, थोड़ा समझिए क्वेश्चन को। तो तीन ऑप्शंस हमें दे रखे हैं वैसे, और एक फोर्थ दे रखा है नन ऑफ these. तो नन ऑफ these तो है नहीं। क्वेश्चन नंबर, अ, जो हमारे पास फिफ्थ है, मतलब इसमें जो तीन ऑप्शंस हैं इनमें से जरा देख लीजिए। तो इनमें से जो सही आंसर है वो है प्री टूर्नामेंट कमेटी। ठीक है, आप लोगों को मैंने आंसर बता दिया है। आप लोग कोशिश करिए कि अपने आप क्वेश्चन के आंसर्स ढूंढ सकें, और नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, ये जो क्वेश्चंस हैं उनकी मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूं सही आंसर की। ठीक, ऑल स्पोर्ट्स इवेंट्स, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। All sports events are conducted and managed by this committee. कौन सी कमिटी के द्वारा सारे स्पोर्ट्स इवेंट्स कंडक्ट किए जाते हैं और मैनेज किए जाते हैं? कमिटी की बात हो रही है यहाँ पर। ठीक है, कमिटी आप लोगों ने पढ़ी होंगी, ठीक, कमिटीज एंड their responsibilities जो हमारे पास एक, अ, पूरा एक टॉपिक रहता है वो आप लोग पढ़िएगा अच्छे से। नेक्स्ट, अब मतलब इसमें जो हमारे पास, अ, दे रखे हैं ऑप्शंस, इसमें हमें बताना है सही आंसर क्या है। यानी कि सारी स्पोर्ट्स इवेंट्स जो होते हैं वो कंडक्ट किए जाते हैं, मैनेज किए जाते हैं इस कमेटी के द्वारा। तो एक ऑप्शन दे रखा है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी, बी ऑप्शन दे रखा है रिसेप्शन कमेटी, सी ऑप्शन दे रखा है ceremonies committee and D option none of these. तो इसमें जो सिक्स्थ वाला हमारे पास ऑप्शन है वो है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी। ठीक है, मतलब, अ, सिक्स्थ क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है, अ, ये, ठीक है, सी पे नहीं लगाना है, ए पे लगाना है, organising committee. Okay, organising committee हमारा सही आंसर है। सेवेंथ क्वेश्चन जो है वो हम लोगों को आ, देखना है, अच्छे से समझना है कि जो एथलीट्स होते हैं और जो भी स्पोर्ट्स पर्सन्स होते हैं वो जब आउट स्टेशन से आते हैं, यानी कि बाहर से आते हैं, तो उनको रिसीव कौन करता है। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है इसका, आप लोग जल्दी से बताइए कमेंट्स में। ठीक, पहला ऑप्शन दे रखा है सेरेमनीज कमेटी, फाइनेंस कमेटी दूसरा ऑप्शन दे रखा है, तीसरा ऑप्शन है reception committee and fourth one is none of these. तो देखिए नन ऑफ दीज तो है नहीं, तो आपको बताना है कि इन तीन में से सही से बताइए कौन से। तो देखिए रिसीव से यहाँ पे पता चल रहा है रिसेप्शन कमेटी, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि reception committee is the right answer. तो आप लोग लगा दीजिए रिसेप्शन कमेटी, एथलीट्स और स्पोर्ट्स पर्सन जो बाहर से आते हैं, ठीक है, जब टूर्नामेंट वगैरह होते हैं और जो भी स्पोर्ट्स पर्सन बाहर से आते हैं, स्पोर्ट्समैन, ठीक है, एथलीट्स जो भी आते हैं, तो उनको रिसीव करने के लिए रिसेप्शन कमेटी होती है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, कभी भी इंजुरी हो जाती है, in case of injuries when doctors and nurses are needed और डॉक्टर्स और नर्सेस की जरूरत पड़ती है, तो कौन सी कमेटी रिस्पॉन्सिबल होती है इन अरेंजमेंट को करने के लिए कि डॉक्टर्स जल्दी से आए, नर्स आए, ये कौन सी कमेटी देखती है। तो देखिए आपको सही आंसर बताना है, बिल्कुल भी आ, मतलब जल्दबाजी में सही मतलब सही की जगह गलत आंसर मत लिख दीजिएगा, अच्छे से समझिएगा पहले क्वेश्चन को, उसके बाद आप आंसर लगाइएगा। तो पहला ऑप्शन दे रखा है ट्रांसपोर्टेशन कमेटी, क्या ट्रांसपोर्टेशन कमेटी की जरूरत पड़ती है? नहीं। दूसरा है मेडिकल कमेटी, क्या मेडिकल कमेटी की जरूरत पड़ती है? जी हाँ। और सी ऑप्शन दे रखा है परचेज कमेटी, परचेज कमेटी की तो जरूरत है ही नहीं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर बात है इंजुरीज की और injuries is related to medical committee, तो medical committee is the right answer. हालाँकि आप लोग सोच रहे होंगे कि इतना ईजी क्वेश्चन है और सर कह रहे हैं कि अच्छे से ध्यान से करिएगा, कभी-कभी बहुत ईजी क्वेश्चन भी हम मिस्टेकनली गलत कर देते हैं अगर हम थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को बोला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में बोल रहे हैं बोर्डिंग और लॉजिंग। देखिए ठहराना, जहाँ पर उनका अरेंजमेंट किया होता है लेटने बैठने का और अच्छे से वहाँ पर उनको रोका जाता है, तो उसको कहते हैं बोर्डिंग एंड लॉजिंग, ठीक है। तो बोर्डिंग एंड लॉजिंग कमेटी जो होती है वो किस लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, हमें सही आंसर बताना है। तो पहला ऑप्शन देखिए दे रखा है गुड्स परचेस करने के लिए, जो भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड गुड्स होते हैं उनको परचेस करने के लिए होती है क्या? तो हमें पहले ऑप्शन देख लेते हैं। एक ऑप्शन तो ये दे रखा है, दूसरा ऑप्शन दे रखा है taking to sorry talking to doctors about athletics health, athletes health, यानी कि uh, बातें करना डॉक्टर्स से उनकी हेल्थ के बारे में, एथलेटिक्स की हेल्थ, एथलेट्स के हेल्थ के बारे में। फिर सी ऑप्शन दे रखा है boarding and lodging of out station sportsman और प्लेयर्स। यहाँ पर थोड़ी मिसप्रिंट हो गया है, डोंट वरी, ठीक है। तो अब जैसे कि हम जानते हैं कि बोर्डिंग एंड लॉजिंग कमेटी जो है वो इसी काम के लिए होती है कि बोर्डिंग करवाना, लॉजिंग करवाना, जो भी आउट स्टेशन स्पोर्ट्समैन है या प्लेयर्स हैं उनके लिए। तो हमारा सी ऑप्शन सही आंसर है, ठीक है। नाइन्थ हमारे हो चुके हैं, नाइन हो गए, टेन हम देख लेते हैं। All the equipments, courts and grounds are as per standard are ensured by, यानी कि जो भी इक्विपमेंट की जरूरत होती है टूर्नामेंट के दौरान, कोर्ट्स जो होते हैं, ग्राउंड्स जो होते हैं, वो बिल्कुल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हो, और ये इंश्योर करने का जिम्मा किसका होता है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है, ये इंश्योर करने की कि सारे इक्विपमेंट रेडी हों, कोर्ट्स रेडी हों, ग्राउंड्स रेडी हों अच्छे से, तो ये सब किसकी कम, जो होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है ये, ठीक। आप लोगों को जल्दी से आंसर बताना है चार ऑप्शंस में से, ठीक है, चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, सही आंसर आपको बताना है। तो देखिए जल्दी से आप लोग, मैं आप लोगों को दस सेकंड का जो वक्त है वो दे रहा हूँ, जल्दी से करिए, सही से बताइए आप लोग क्या आंसर हो सकता है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ जल्दी से, दस सेकंड्स का समय आप लोग ले लीजिए, ठीक है, होने ही वाले हैं, दस सेकंड हो गए होंगे। तो ये जो है वो टेक्निकल कमेटी है, ठीक है। ऑल द इक्विपमेंट, जो भी इक्विपमेंट होते हैं, कोर्ट्स होते हैं, ग्राउंड्स होते हैं, उनको एज पर दी स्टैंडर्ड या फिर जो भी जरूरत होती है उसके अकॉर्डिंग तैयार करवाने की जिम्मेदारी होती है टेक्निकल कमेटी की। ओके, नाउ ये आपका होमवर्क है कि responsibility of purchasing committee is to purchase, यानी कि जो परचेजिंग कमेटी होती है उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्या परचेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। यू हैव फोर ऑप्शंस, इनमें से सही आंसर आप लोगों को लगाना है, ठीक है। इट इज होमवर्क, कमेंट में आप लोग बता सकते हैं और जिसका सही आंसर होगा मैं उनका नाम लूंगा अगले वीडियो में, और उनका बहुत बहुत थैंक यू भी बोलूंगा कि उन्होंने इतने अच्छे से पार्टिसिपेट किया इस Physical Education Class 12 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वीडियो में। So thank you so much for watching this video completely. I hope आप लोगों को इस तरीके के वीडियोस पसंद आ रहे होंगे और हम लोग जल्द से जल्द लाइव क्लासेस भी स्टार्ट करेंगे, तो आप लोग लाइव क्लासेस में बने रहिएगा। मैं जल्द ही आप लोगों को टाइमिंग बता दूंगा कि कब मैं लाइव क्लासेस लूंगा, जिससे आप लोगों की बोर्ड एग्जाम्स की जो प्रिपरेशन है वो अच्छे से हो सके। मैं अदर सब्जेक्ट्स भी पढ़ाता हूँ, ठीक है, जैसे कि एसएसटी हो गया, इंग्लिश हो गया, ठीक, इन सब्जेक्ट्स के जरिए भी मैं आप लोगों को हेल्प करने की कोशिश करूंगा। कोई भी डाउट्स है आप लोग मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। Thank you so much for watching this video completely. Please subscribe this channel if you like this video.